आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पंजाबी स्टाइल rajma बनाने की एक बहुत ही इजी रेसिपी। अगर आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो ये मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगा। कई बार हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं होता है क्योंकि छोला और rajma बनाने में समय बहुत ज़्यादा लगता है। तो इसके लिए अगर आप इसे इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और समय की भी बचत होगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं कुछ कलियाँ लहसुन की, दो प्याज, एक टुकड़ा अदरक, चार मीडियम साइज़ के टमाटर। और ये rajma है जिसे मैंने ओवरनाइट भीगने के लिए रख दिया था। अगर आप इसे पूरी रात भीगने के लिए अगर नहीं रखा है तो आप इसे तीन घंटे के लिए कम से कम भीगने दीजिए। उसके बाद इसे अच्छे से दो पानी से यहाँ पर मैंने वॉश कर लिया है, मतलब पानी को हटा देना है। और यहाँ पे जो rajma है उसकी क्वांटिटी एक कप है। ये जब भीग जाता है तो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। उसके बाद इसे मैंने डायरेक्टली कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है क्योंकि ये जो पानी है ये साफ़ है। और इसी में हम डाल देंगे टमाटर। टमाटर को रफली चॉप कर लिया है। पानी हमें जो rajma में डालना है वो rajma से डबल डालना है। फिर एक टुकड़ा दालचीनी का और एक बड़ी इलायची, दो तेज पत्ता, नमक, थोड़ा सा नमक अभी डालेंगे और थोड़ा नमक हम डालेंगे बाद में। नमक डालकर इसे मिक्स कर देंगे, कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और फ्लेम पे इसको रख देंगे। इसमें करीबन चार से पाँच सीटी आने देंगे। कई बार होता है जो rajma होता है वो पक नहीं पाता है तो बहुत लोग यहाँ पे सोडा वगैरह भी यूज़ करते हैं। अगर आप करते हैं तो कर लीजिए, मैंने यहाँ पे नहीं किया है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि टमाटर डालने के बाद ये अच्छे से पका नहीं है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये बहुत अच्छे से पक भी गया है। ये देखिए, हाथ से दबाकर भी दिखा देती हूँ, ये आप देख सकते हैं। तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि आप अगर इसमें टमाटर पहले डाल देंगे तो ये पकेगा नहीं। ऐसा बहुत लोगों को लगता है कि अगर हमने यहाँ पहले टमाटर डाला है तो ये बॉईल नहीं हो पाएगा अच्छे से। तो ये आपके सामने है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, उसमें डाला है मस्टर्ड ऑयल। ऑयल करीबन तीन से चार चम्मच है। अब ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जीरा। यहाँ पे ये आधा चम्मच जीरा है, इसमें डाल दिया। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। हींग बहुत लोगों को नहीं पसंद होती है, तो अगर अगर आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ प्याज। ये बिल्कुल बारीक बारीक कटा हुआ प्याज है। और फ्लेम को हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर इसे भूनेंगे। जब हम प्याज को हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो ये थोड़ा जल्दी भून जाएगा। अगर फ्लेम स्लो कर देंगे तो पानी छोड़ेगा और टाइम लगेगा। इस तरीके से इसे हाई फ्लेम पे भुनने देंगे।
जो टमाटर है वो मैंने पहले ही डाल दिया है क्योंकि टमाटर भूनने में टाइम लगता है, इसलिए ये बस प्याज को भूनना है यहाँ पर और समय काफ़ी कम लगेगा। तो अब प्याज भून चुका है तो अब हम डालेंगे यहाँ पर अदरक और लहसुन, जिसे बारीक बारीक चॉप कर लेना है। इसे डालकर इसे भी भून लेंगे। बस फ्लेम को हाई रखिए और चलाते रहिए, छोड़िएगा नहीं। अगर छोड़ देंगे तो जल जाएगा, फ्लेवर ख़राब हो जाता है पूरा। बस इसे भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और इसी के साथ अब हम डालेंगे इसमें मसाले। ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, कम ज़्यादा जो भी आपको पसंद हो। और एक चम्मच करीबन हम डालेंगे किचन किंग मसाला। इन मसालों को डालकर इसी तरीके से चलाते हुए भूनेंगे। जब मसाले डालेंगे तो फ्लेम को स्लो कर देंगे, जिससे जो ये मसाले हैं वो जले नहीं। और मसाले डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और फ्लेम मीडियम करेंगे और इसे चलाते हुए भूनेंगे। फटाफट भून जाएंगे। बस इसी तरीके से चलाते रहिएगा। अब मसाले भून चुके हैं हमारे। तो अब हमने जो rajma बॉईल करके रखा हुआ है वो अच्छे से पक भी चुका है, तो हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ पकाने की भी ज़रूरत नहीं है और उसमें पानी भी है। तो अब हम rajma इसमें पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे। rajma जब अच्छे से गल जाता है, पक जाता है, तो वो अपने आप ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है। इसलिए rajma को जब भी आप बनाइए थोड़ा अच्छे से पकने दीजिए। जब rajma खड़ा होता है तो वो ग्रेवी जो होती है उसमें वो थिकनेस नहीं आती है। तो बस इसे डालकर इस तरीके से चलाएंगे। पानी आप अगर ग्रेवी थोड़ी पतली चाहते हैं तो पानी इसमें और ऐड कर लीजिए। यहाँ पे मैंने करीबन आधा ग्लास पानी ऐड किया है। और जो ये पानी मैंने डाला है ये गर्म है, जिस इससे भी जो समय है वो कम लगेगा। अगर हम इसमें सादा बिल्कुल ठंडा पानी डाल देंगे तो उसको बॉईल होने में समय लगेगा और यहाँ पे हमको इसको बहुत ज़्यादा देर पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी पका हुआ है। <clears throat> और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक हम पहले भी डाल चुके हैं तो एक बार टेस्ट करके डालिएगा। बस इसमें एक बॉईल आने देंगे हाई फ्लेम पे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये बन के तैयार हो गया है, ग्रेवी भी गाढ़ी है और समय भी बहुत कम लगा है। तो इसे चलाइए, हाई फ्लेम पे रखिए और इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़े से बीच से कटे हुए कटी हुई हरी मिर्च। ये हरी मिर्च भी डाल दी और बारीक कटी हुई धनिया।
और ये रही हरी धनिया। बस इसे भी मिक्स करेंगे और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे इस तरीके से चलाते हुए, और इसको ढक देंगे। दो तीन मिनट के लिए ढक दीजिए, तब तक हम इसका तड़का बना लेंगे। जब ढक देते हैं तो कलर इसका बहुत अच्छा आ जाता है। तो देखिए कलर काफ़ी अच्छा आ गया है और ग्रेवी काफ़ी अच्छी बनी है, बहुत थिक है और समय भी काफ़ी कम लगा है। तो बस अब इसे हटाएंगे और इसका तड़का तैयार करेंगे। पहले हम इसको यहाँ इसमें एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं, इसी के ऊपर हम तो ये पूरा इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें आपको सर्व करना हो। तो फिर उसके बाद हम लेंगे एक पैन और उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। देसी घी जो जिसका जो फ्लेवर होता है ना, वो rajma के साथ बहुत अच्छा जाता है। कभी भी आप rajma बनाइए, उसमें आप ऊपर से एक चम्मच देसी घी डाल दीजिए, उसका जो फ्लेवर है ना, बस पूछिए मत। और जो ये घी है उसको अच्छे से हाई फ्लेम पे गरम कर लेंगे। जब ये गरम हो जाएगा तो इस तरह से इस ऊपर बबल्स आने लगेंगे। तो अब हम डालेंगे आधे चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला, क्योंकि गरम मसाला हम पहले भी यूज़ कर चुके हैं। और फ्लेम को तुरंत ऑफ कर देंगे और इसे चलाते हुए जहाँ मैंने rajma रखा हुआ है उसको बंद कर देंगे, ढक्कन से ढक देंगे। बस इसको हटाएंगे और ये उसके ऊपर डालेंगे और इसे वापस से ढक देंगे। तो बस ये rajma बनके तैयार हो गया है, बहुत जल्दी बना है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए।